कादरी।
यूट्यूब चैनल parikshasahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु, जैसे कि आपको पता ही है बच्चों, हम KVS TGT SST की प्रिपरेशन कर रहे हैं और PGT आपको मिल रही है। दो दिन आपको पॉलिटी, दो दिन आपको इको और दो दिन आपको geography मिल रही है और हिस्ट्री की क्लासेस आपकी रेगुलर रहने वाली है। KVS PGT SST और pgt geography की आपको दो दिन क्लास मिलेगी। दो दिन क्या मिलेगी आपकी geography की क्लासेस चलेगी। चलिए आज हमारी फर्स्ट क्लास है geography की। कौन सी क्लास है अब हमारी पहली क्लास है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब हम अपने क्लास कौन सी आई है, हमारी फर्स्ट क्लास होगी, क्लास फर्स्ट है। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन फर्स्ट क्या है हमारा, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है। क्वेश्चन फर्स्ट में पूछा गया है भूगोल का जनक किसे कहा जाता है। तो बताइए क्वेश्चन फर्स्ट है कि आपका जो भूगोल का जनक है, किसका, जो भूगोल का जनक है वो किसे कहा जाता है। तो बताइए भूगोल का जो जनक है वो किसे कहा जाता है। चलिए ऑप्शन ए है हमारा Herodotus, option B Anaximander, option C Eratosthenes, option D Hecataeus. तो ये क्वेश्चन, क्वेश्चन फर्स्ट एक तो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन फर्स्ट क्या आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन फर्स्ट जो आपका है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन फर्स्ट आपको क्या लगाना है, इंपॉर्टेंट लगाना है। क्वेश्चन फर्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भूगोल का जो जनक है वो कौन है, तो किसे कहा जाता है, जो भूगोल का जनक कहा जाता है वो किसे कहा जाता है, हिकेटियस को। हिकेटियस को भूगोल का जनक कहा जाता है। तो भूगोल का जो जनक है वो किसे कहा जाता है, हिकेटियस को भूगोल का जनक कहा जाता है। क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन डी क्या हमारा राइट आंसर है। तो भूगोल का जो जनक होगा वो कौन होता है, हिकेटियस होता है। हिकेटियस क्या है हमारा भूगोल का जनक है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे। तो क्वेश्चन फर्स्ट आपका इम्पोर्टेंट है, जो भूगोल का जनक है वो हिकेटियस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second. Question second है हमारा। क्वेश्चन सेकंड में क्या दिया गया है, भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित करने का श्रेय निम्न में से किस विद्वान को है।
भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित करने का श्रेय निम्न में से किस विद्वान को है? तो बताइए भूगोल को क्या, जो भूगोल है उसे एक अलग क्या करना, अध्ययन शास्त्र के रूप में जो स्थापित जो करने का जो श्रेय था वो कौन से विद्वान को है? तो कौन से विद्वान ने जो भूगोल है उसे एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित किया, तो उसका जो श्रेय है वो कौन से विद्वान को दिया जाता है, किस विद्वान को इसका श्रेय है? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है हमारा? Eratosthenes, option B Hipparchus, option C Hecataeus, option D Herodotus, option D Herodotus. तो क्वेश्चन सेकंड का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हेरेट, ऑप्शन ए क्या है हमारा? ऑप्शन ए है क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन ए क्या है राइट आंसर है इरेटोस्थनीज। इरेटोस्थनीज क्या है इसका राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन ए इरेटोस्थनीज इसका राइट आंसर होगा। इरेटोस्थनीज में इरेटोस्थनीज वो विद्वान है जिसे किसका श्रेय मिलता है? भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के शास्त्र के रूप में स्थापित करने का जो श्रेय है वो किसे मिला? इरेटोस्थनीज को दिया गया। तो क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए एक एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं उसमें ही क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं। क्वेश्चन सेकंड आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? अब हमारा question number third, question third है। क्वेश्चन थर्ड में पूछा गया है, क्वेश्चन थर्ड में क्या पूछा गया है? भूगोल के लिए जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? क्वेश्चन थर्ड क्या है? भूगोल के लिए जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो बताइए जो भूगोल के लिए कौन सा शब्द, जो geography का जो शब्द था उसका जो प्रयोग था वो सर्वप्रथम किसने किया था? तो किसने किया, कौन से शब्द का? ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है आपका? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलते हैं। तो सारे के जो ज़्यादातर क्वेश्चन आपके एक्सपेक्टेड है और जो आपको स्पेशली बताया जाए तो वो क्या है आपका, वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। तो क्वेश्चन थर्ड क्या है आपका? भूगोल के लिए geography का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो किसने भूगोल शब्द का, किसने geography जो शब्द है उसका जो प्रयोग जो किया था सर्वप्रथम जो प्रयोग करने वाला पूछा गया है, तो किसने किया था geography का शब्द का जो प्रयोग किया था? geography का जो शब्द है उसका जो प्रयोग है वो सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? Option A Hecataeus, option B Herodotus, option C Eratosthenes, option D एनेक्जीमेंडर, एनेक्जीमेंडर। तो क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन सी इरेटोस्थनीज क्या इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन सी इरेटोस्थनीज क्या इसका राइट आंसर है। तो जो geography का शब्द का जो प्रयोग था वो सर्वप्रथम किसने किया? इरेटोस्थनीज ने किया था। तो क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number four. Question four में पूछा गया है geography का के शाब्दिक अर्थ के आधार पर भूगोल की परिभाषा की गई है। तो जो geography, जो geography का जो शब्द था वो किसने लिया था? इरेटोस्थनीज ने। तो अब इसमें क्वेश्चन फोर्थ में पूछा गया है। क्वेश्चन फोर्थ क्या है हमारा? geography के शाब्दिक अर्थ के आधार पर भूगोल की परिभाषा की गई है। तो जो geography के जो शाब्दिक अर्थ के आधार पर किसकी जो भूगोल की परिभाषा की गई है वो क्या है? ऑप्शन ए भूगोल वह विज्ञान है जो पृथ्वी के धरातल का अध्ययन करता है। ऑप्शन बी भूगोल वह विज्ञान है जो पृथ्वी तथा मानव के अंतर संबंधों का अध्ययन करता है। ऑप्शन सी भूगोल वह विज्ञान है जो मानवीय एवं प्राकृतिक विषमता का अध्ययन करता है। ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन डी क्वेश्चन फोर्थ में पूछा था। क्वेश्चन फोर्थ में जो geography के शाब्दिक अर्थ के आधार पर भूगोल की परिभाषा पूछी गई है, किस कौन से शब्द के आधार पर? जो geography शब्द है उसके आधार पर किसकी भूगोल की जो परिभाषा की गई है वो कौन सी परिभाषा की गई है? तो इसका क्वेश्चन फोर्थ का क्वेश्चन फोर्थ का ऑप्शन ए क्या है? राइट आंसर है। भूगोल वह विज्ञान है, भूगोल वह विज्ञान है जो पृथ्वी के धरातल का अध्ययन करता है। भूगोल कौन सा विज्ञान है? भूगोल वह विज्ञान है जो पृथ्वी के धरातल का अध्ययन करता है। तो क्वेश्चन फोर्थ का क्वेश्चन फोर्थ का ऑप्शन ए क्या है? राइट आंसर है। क्वेश्चन फोर्थ का ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number five. Question number अब हमारा फाइव है। इसमें पूछा गया क्वेश्चन फिफ्थ में भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, किसने कहा था? क्वेश्चन फिफ्थ में क्या पूछा गया? भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, किसने कहा था? तो बताइए किसने कहा था? क्या कहा था? जो भूगोल है वो पृथ्वी को क्या मानकर केंद्र, पृथ्वी को केंद्र या सेंटर मानकर अध्ययन करने वाला साइंस है, अध्ययन यानी स्टडी करने वाला साइंस है। तो जो भूगोल है वो पृथ्वी को क्या मानता है? पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है। ये किसने कहा था? तो चलिए देखते हैं किसने कहा था। Option A Ptolemy, option B Kant, option C Varenius, option D Taylor, option D Taylor. तो जो क्वेश्चन फिफ्थ है इसका जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी वारेनियस, इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन सी वारेनियस क्या है इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन सी वारेनियस क्या होगा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो वारेनियस कौन था? वारेनियस वो था जिसने कहा था भूगोल को, भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा question number six. Question number six है अब हमारा भूगोल। क्वेश्चन सिक्स में क्या दिया गया है? भूगोल भूतल का अध्ययन है, किसने कहा था? भूगोल भूतल का अध्ययन है, किसने कहा था? तो बताइए जो भूगोल है वो किसका अध्ययन है? भूतल का अध्ययन है। क्वेश्चन सिक्स्थ में पूछा है, क्वेश्चन सिक्स्थ में क्या पूछा गया? जो भूगोल है वो किसका अध्ययन है? भूतल का अध्ययन है, किसने कहा था ये? तो क्वेश्चन सिक्स्थ में पूछा गया जो भूगोल है वो किसका अध्ययन है? भूतल का अध्ययन है। ये किसने कहा था? Option A Ptolemy, option B Kant, option C Varenius, option D Humboldt. तो ये क्वेश्चन, क्वेश्चन सिक्स एक सौ आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन सिक्स क्या है? ये क्वेश्चन छठा है, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन सिक्स में पूछा गया भूगोल भूतल का अध्ययन है, तो ये किसने कहा था? तो ये किसने कहा था? तो कांट ने कहा था। कांट ने क्या कहा था? भूगोल जो है वो भूतल का अध्ययन है। तो क्वेश्चन सिक्स का ऑप्शन बी क्या है हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन सिक्स का बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, तो कांट उसका राइट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैठता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा? क्वेश्चन नंबर सेवन क्वेश्चन है अब हमारा क्वेश्चन सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन आपको दिया गया। क्वेश्चन सेवन में क्या है? भौगोलिक विचारधाराओं में नवनियतिवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन है? क्वेश्चन, क्वेश्चन सेवन में क्या दिया गया? क्वेश्चन, क्वेश्चन सेवन है हमारा, भौगोलिक भौगोलिक विचारधाराओं में नवनियतिवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन है? तो किसमें जो नवनियतिवाद की जो विचारधारा है उसका प्रवर्तक पूछा गया है। किसमें? भौगोलिक विचारधाराओं में। भौगोलिक विचारधाराओं में नवनियतिवाद की विचारधारा का जो प्रवर्तक है वो कौन है? ऑप्शन ए है अब हमारा Frederick Rett Frederick Ratzel, option B Griffith Taylor, option C Fabre, option D Vidal de la Blache, Vidal de la Blache. तो क्वेश्चन जो सेवन है हमारा, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ग्रिफिथ टेलर इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन बी ग्रिफिथ टेलर क्या इसका राइट आंसर होगा। तो ग्रिफिथ टेलर इसके प्रवर्तक थे। किसके? नवनियतिवाद की जो विचारधारा के जो प्रवर्तक थे वो कौन थे? ग्रिफिथ टेलर। तो क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन बी, क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन बी क्या है हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन सेवन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number eight, question eight है। क्वेश्चन एट में पूछा गया है वर्तमान भूत की कुंजी है कथन किस विद्वान का है? क्वेश्चन एट में क्या पूछा गया है? क्वेश्चन एट में पूछा गया है वर्तमान भूत की कुंजी है कथन किस विद्वान का है? जो कथन है ये किस विद्वान का है? तो जो वर्तमान में क्या, जो वर्तमान जो भूत की कुंजी है वो कथन जो है वो किस विद्वान का है? तो ये कथन किस विद्वान का है? चलिए देखते हैं। Option A Dutton, option B James Hutton, option C Davis, option D Walter Pank, option D Walter Pank. तो वर्तमान भूत की कुंजी है कथन किस विद्वान का है? वर्तमान भूत की कुंजी है कथन किस विद्वान का है? तो क्वेश्चन एट का, क्वेश्चन एट का ऑप्शन बी जेम्स हटन क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन एट का ऑप्शन बी जेम्स हटन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन एट का ऑप्शन बी जेम्स हटन इसका राइट आंसर बैठता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा अब हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine है अब हमारा, स्थल रूप संरचना परक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है, कथन किसका है? क्वेश्चन नाइन में पूछा गया स्थल रूप संरचना परक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है, कथन किसका है? तो कौन सा कथन पूछा गया? ये कथन पूछा गया है कि किसका है, कौन सा स्थल रूप संरचना परक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है। तो यह जो कथन है ये किसका होगा? चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए क्या है हमारा? Walter Pank, option B W M Davis, option C L C King, option D Peltier. देखो इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सारे जो क्वेश्चन होते हैं आपके वे सारे के सारे क्वेश्चन आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैठते हैं। सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वही आपको कराए जा रहे हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन ही आपके कराए जा रहे हैं। तो एक एक क्लास जो है आपकी हो चुकी है या जो हो रही है सभी क्लास आप कीजिए। एक एक क्वेश्चन आपको अच्छे से करना है, एक एक क्वेश्चन क्या करना है आपको अच्छे से तैयार करना है। चलिए जो क्वेश्चन नाइन है हमारा, इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नाइन का राइट आंसर क्या है हमारा? क्वेश्चन नाइन का W M Davis, W M Davis इसका राइट आंसर है। तो इसमें क्या था, क्वेश्चन नाइन में पूछा गया था स्थल रूप संरचना परक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है। तो ये जो एक कथन था ये किसका था? डब्ल्यू एम डेविस का एक कथन था, डब्ल्यू एम डेविस का ये कथन था। तो क्वेश्चन नाइन का, क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा? क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन है टेन, इसमें पूछा गया यदि इतिहास कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता है तो भूगोल कहाँ वेयर का वैज्ञानिक एवं तार्किक अध्ययन है। कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? क्वेश्चन टेन क्या है?
यदि इतिहास कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता है तो भूगोल कहाँ वेयर का वैज्ञानिक एवं तार्किक अध्ययन है। जो कथन है ये निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? कथन जो होगा ये निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? क्वेश्चन टेन में पूछा गया था। क्वेश्चन टेन क्या था हमारा? यदि इतिहास कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता है तो भूगोल कहाँ वेयर का वैज्ञानिक एवं तार्किक अध्ययन है। कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? Option A Carl Sauer. Option A क्या है हमारा? Carl Sauer. Option B A, option B क्या है? ऑप्शन इसमें देखो टाइपिंग में मिस्टेक हो रही है ना, ऑप्शन ऊपर नीचे हो गई, चलो कोई नहीं। ऑप्शन बी क्या है हमारा? N J Spykman. Option C H J Mackinder. Option D D H Whittlesey. G D at question ten का ऑप्शन डी क्या है हमारा? डी एच व्हिटलसी। तो जो क्वेश्चन टेन था इसका जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए कार्ल सावर क्या है इसका राइट आंसर है। तो निम्नलिखित में से किस विद्वान का है ये कथन? तो ये जो कथन है वो कार्ल सावर का कथन है। कौन से कथन, कौन से कथन जो है ये कौन से विद्वान का दिया गया है? कार्ल सावर का। ये कार्ल सावर जो विद्वान है उसका ये कथन है। तो क्वेश्चन टेन का ऑप्शन ए राइट आंसर है। क्वेश्चन टेन का ऑप्शन ए क्या है हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number eleven. Question question eleven में पूछा गया भू आकृति विज्ञान जियोमोर्फोलॉजी का जन्मदाता किसे माना जाता है? भू आकृति विज्ञान जियोमोर्फोलॉजी का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो बताइए जो भू आकृति विज्ञान, जो क्वेश्चन इलेवन क्या था हमारा, भू आकृति विज्ञान जियोमोर्फोलॉजी का जो जन्मदाता है वो किसे माना जाता है? जन्मदाता पूछा गया, किसका जन्मदाता? जियोमोर्फोलॉजी जो का जो जन्मदाता है वो कौन है? क्वेश्चन क्या है आपका? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन इलेवन क्या है आपका? इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। इसमें पूछा गया है भू आकृति विज्ञान, भू आकृति विज्ञान यानी जो जियोमोर्फोलॉजी है उसका जो जन्मदाता है वो किसे माना जाता है? तो बताइए जो जन्मदाता है जियोमोर्फोलॉजी का वो किसे माना जाता है या जन्मदाता कौन है, किसका? जियोमोर्फोलॉजी का जन्मदाता पूछा गया है। तो जियोमोर्फोलॉजी का जो जन्मदाता है वो कौन है?
चलिए देखते हैं एक एक करके option. Option A Davis, option B Pesel, option C Penck, option D Hutton. Option D क्या है हमारा? हट्टन। तो जो जियोमॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन में पूछा गया, जियोमॉर्फोलॉजी या फिर भू आकृति विज्ञान का जो जन्मदाता है वो कौन है? क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन बी पेसेल जो है, पेसेल कौन है? जन्मदाता है किसका? पेसेल जो जन्मदाता है वो जियोमॉर्फोलॉजी के जन्मदाता है। तो जियोमॉर्फोलॉजी के जो जन्मदाता है वो कौन है? पेसेल। तो क्वेश्चन का है आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो भू आकृति विज्ञान के जो जन्मदाता है वो कौन है? पेशेल। तो क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। Question number twelve, question number twelve है अब हमारा, रुको और जाओ नियतिवाद, स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म की विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? रुको और जाओ नियतिवाद, स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म की विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? क्वेश्चन ट्वेल्व में पूछा गया है, जो क्वेश्चन ट्वेल्व है, क्वेश्चन ट्वेल्व क्या है आपका? रुको और जाओ नियतिवाद, स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म की विचारधारा के जो प्रतिपादक है। तो स्टॉप एंड गो जो डिटर्मिनिज्म के जो विचारधारा है, कौन सी विचारधारा? स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म जो विचारधारा है उसके जो प्रतिपादक है वे पूछे गए हैं। तो प्रतिपादक कौन है इसके? Option A A J Herbertson, A J Herbertson, option B George Tatham, option C Hartshorne, option D Griffith Taylor. Griffith Taylor. Question twelve, question twelve में पूछा गया है stop and go determinism, stop and go determinism की विचारधारा के जो प्रतिपादक है वो कौन है? तो बताइए, इसके प्रतिपादक पूछे गए किसके? स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म की जो विचारधारा के जो प्रतिपादक है वो कौन थे? तो जो विचार के जो प्रतिपादक थे वो कौन थे? ग्रिफिथ टेलर। तो क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन डी क्या है हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन ट्वेल्व का ऑप्शन डी राइट आंसर है। तो ग्रिफिथ टेलर इसके प्रतिपादक थे। किसके? स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म जो विचारधारा है इसके प्रतिपादक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number thirteen.
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है अब हमारा, भूगोल को मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन है? क्वेश्चन थर्टी में पूछा गया। क्वेश्चन थर्टीन क्या है हमारा, भूगोल को मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन है? परिभाषित करने वाला विद्वान कौन है? Option A Vidal de la Blache, option B Jean Bruns, option C Hettner, option D H H Barrows. H H Barrows. तो क्वेश्चन थर्टीन में पूछा है, क्वेश्चन थर्टीन में पूछा गया था भूगोल को, भूगोल जो है उसको मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान, तो कौन सा वो विद्वान पूछा गया है जिसने भूगोल को क्या किया, मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषित किया है। तो जो परिभाषित करने वाला जो विद्वान है वो कौन है? तो जो विद्वान था वो कौन है? तो विद्वान था क्वेश्चन थर्टीन, क्वेश्चन थर्टीन का H H Barrows. H H Barrows कौन सा विद्वान है? एच एच बेरोज वो विद्वान है जिसने भूगोल को मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषित किया है। तो मानव परिस्थिति के रूप में जो भूगोल को जो परिभाषित किया है, भूगोल को मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषित करने वाला जो विद्वान है वो कौन है? H H Barrows. H H Barrows कौन सा विद्वान है? वो विद्वान है जिसने भूगोल को मानव परिस्थिति के रूप में परिभाषित किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन कौन सा है अब हमारा? क्वेश्चन फोर्टीन दिया गया है। क्वेश्चन फोर्टीन में पूछा गया है गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता निम्न में से कौन है? क्वेश्चन फोर्टीन, क्वेश्चन फोर्टीन क्या है हमारा? गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता निम्न में से कौन है? निम्न में से कौन है? क्वेश्चन फोर्टीन में पूछा था। क्वेश्चन फोर्टीन क्या हमारा? गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता, गणितीय भूगोल का जो प्रारंभ करता है वो कौन है? तो जो गणितीय भूगोल है उसका जो प्रारंभ करता है वो बताइए वो कौन है? चलिए ऑप्शन ए है Thales, option B Ptolemy, option C Strabo, option D Theophrastus. Theophrastus. तो गणितीय भूगोल का जो प्रारंभ करता है निम्न में से वो कौन था? तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन ए थेल्स इसका राइट आंसर होगा। थेल्स इसका राइट आंसर है। तो थेल्स कौन था? गणितीय भूगोल का प्रारंभ करता है। थेल्स गणितीय भूगोल का प्रारंभ करता है। तो क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन ए क्या है? राइट आंसर है।
क्वेश्चन फोर्टीन, तो ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन फोर्टीन आपका क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे के सारे क्वेश्चन आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, तो एक एक क्वेश्चन आपको अच्छे से करना है। आपकी जो क्लासेस चल रही है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों की चल रही है, तो एक भी क्लास आपको मिस नहीं करनी है। सारी क्लास आपको देखनी है, सारी क्लास आपको देखनी है, तभी आपके जो एग्ज़ाम है वो आप क्लियर कर पाओगे, क्वालिफाई कर पाओगे। तो इसके लिए क्या आपको डेली क्लासेस देखनी होगी। तो क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन है थेल्स, इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन है हमारा, चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है, चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है अतः पृथ्वी पर निर्भर है, कथन किसका है? क्वेश्चन फिफ्टीन में पूछा गया है, चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है अतः पृथ्वी पर निर्भर है, कथन किसका है? क्वेश्चन फिफ्टीन में पूछा गया है। क्वेश्चन फिफ्टीन क्या है हमारा, चूंकि जो मानव है, जो मानव है वो किस पर निवास करता है, पृथ्वी पर निवास करता है। जो मानव है वो पृथ्वी पर निवास करता है अतः पृथ्वी पर निर्भर है। तो पृथ्वी पर जब वो निवास करता है मानव तो पृथ्वी पर ही निर्भर होगा, डिपेंड होगा। तो कथन ये किसका है, तो ये कथन पूछा गया है, तो ये कथन किसका है, तो बताइए ये कथन किसका है कि मानव जो है वो पृथ्वी पर निवास करता आता है, जो पृथ्वी पर ही निर्भर है। कौन, जो मानव है वो पृथ्वी पर निर्भर है, तो यह कथन किसका है, क्वेश्चन पूछा गया है। तो कथन किसका है ये, option A Fabre, option B Bloch, option C Semple, option D Jean Bruns. Option D क्या है हमारा, जीन ब्रून्स। क्वेश्चन फिफ्टीन में पूछा गया, चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है अतः पृथ्वी पर ही क्या है वो निर्भर है। तो ये कथन जो था, ये कथन देने वाले कौन थे, तो जो इसका राइट आंसर है क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन डी जीन ब्रून्स इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन डी जीन ब्रून्स क्या है हमारा राइट आंसर है, जीन ब्रून्स इसका राइट आंसर होगा। तो जीन ब्रून्स ने कौन सा कथन दिया है, तो जो कथन था जीन ब्रून्स के द्वारा जो कथन है वो कौन सा कथन है, चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है अतः पृथ्वी पर ही निर्भर है। तो ये जो कथन था, ये कथन किसने कहा है, ये कथन जो कहा है वो जीन ब्रून्स ने कहा है। तो क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन डी राइट आंसर है। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन डी राइट आंसर है। क्वेश्चन फिफ्टीन का ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा जीन ब्रून्स इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन है। क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या दिया गया? क्षेत्रीय भूगोल रीजनल geography का पिता निम्न में से किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या दिया गया? क्षेत्रीय भूगोल रीजनल geography का पिता निम्न में से किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? क्वेश्चन सिक्सटीन में पूछा गया है। क्वेश्चन सिक्सटीन क्या हमारा? क्षेत्रीय भूगोल रीजनल geography, रीजनल जो geography है, जो क्षेत्रीय भूगोल है, जो उसका पिता है वो कौन है? निम्न में से किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? तो पिता पूछा गया किसका? क्षेत्रीय भूगोल का। तो क्वेश्चन सिक्सटीन क्या है आपका? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है वो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन सिक्सटीन, जो क्वेश्चन सिक्सटीन में पूछा गया क्षेत्रीय जो भूगोल के जो पिता है वो कौन से भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इनमें से किसको भूगोल जो क्षेत्रीय भूगोल है उसका जो पिता कहा गया है? तो क्षेत्रीय भूगोल का जो पिता है वो किसे कहा गया है? चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए है अब हमारा Carl Ritter, option B H J Herbertson, option C Friedrich Ratzel, option D Humboldt. Option D क्या है हमारा? हमबोल्ट। तो कौन सी है, कौन से को क्या कहा जाता है? इनमें से चारों ऑप्शन में से किसे क्षेत्रीय भूगोल का पिता कहा जाता है? रीजनल geography का पिता कहा गया है। तो रीजनल geography के जो फादर है वो कौन है? रीजनल geography के जो फादर है वो कौन है? तो क्वेश्चन सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट आंसर है कार्ल रिटर। कार्ल रिटर को रीजनल geography के पिता कहा जाता है। रीजनल geography के जो पिता है वो कौन है? कार्ल रिटर। तो क्वेश्चन सिक्सटीन का ऑप्शन ए राइट आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। क्वेश्चन सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर है अब हमारा सेवनटीन। इसमें पूछा गया मानव भूगोल का संस्थापक निम्न में से किसको कहा जाता है?
क्वेश्चन सेवनटीन में क्या दिया गया? मानव भूगोल का संस्थापक निम्न में से किसको कहा जाता है? तो बताइए, ये क्वेश्चन भी क्या है आपका? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन सेवनटीन क्या आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, जो एग्जाम के लिए आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। सभी के सभी question, all questions are important, all questions important आपके लिए। किसके एग्जाम का जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसके लिए सभी के सभी क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है। तो आपको एक एक क्वेश्चन अच्छे से करना है, एक एक क्वेश्चन आपको अच्छे से करना है। चलिए क्वेश्चन सेवनटीन, क्वेश्चन सेवनटीन में दिया गया हमारा मानव भूगोल का संस्थापक। क्वेश्चन सेवनटीन में क्या पूछा गया? मानव जो भूगोल है उसका जो संस्थापक है वो कौन था? तो मानव भूगोल का संस्थापक आपने बताना है। जो मानव भूगोल के संस्थापक है वो कौन थे? ऑप्शन ए है हमारा Bloss, option B Humboldt, option C Carl Ritter, option D Jean Bruns. Option D क्या है हमारा? जीन ब्रून्स। तो मानव जो भूगोल है जो उसके संस्थापक है वो कौन थे? तो मानव भूगोल के जो संस्थापक थे वो कार्ल रिटर थे। तो क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन सी कार्ल रिटर इसका राइट आंसर होगा। तो मानव भूगोल का जो संस्थापक है वो कौन था? कार्ल रिटर है। तो कार्ल रिटर कौन है? कार्ल रिटर मानव भूगोल के संस्थापक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मानव भूगोल का जो संस्थापक है वो कार्ल रिटर है, या फिर कार्ल रिटर किसके संस्थापक है? को, तो कार्ल रिटर किसके संस्थापक है? मानव भूगोल के संस्थापक है। क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा? क्वेश्चन एटीन, क्वेश्चन नंबर एटीन हमारा दिया गया है, मानव भूगोल अस्थायी पृथ्वी एवं चंचल मानव के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, कथन किसका है? क्वेश्चन एटीन, क्वेश्चन एटीन में पूछा गया मानव भूगोल अस्थायी पृथ्वी एवं चंचल मानव के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, कथन किसका है? तो ये जो कथन है वो किसका है? कौन सा कथन? कथन में पूछा गया जो मानव भूगोल, मानव जो भूगोल है वो अस्थायी पृथ्वी एवं चंचल मानव के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों का क्या है? अध्ययन है। तो ये जो कथन था वो किसने कहा है? Option A Bloss, option B Huntington, Huntington, Ton, option C कुसैम्पल, ऑप्शन डी हम्बोल्ट। तो ये कथन किसका था? चार ऑप्शन आपको दिए हैं, चारों में से आपको चूज करना है कि कौन सा ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन एटीन का, क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन सी कुसैम्पल क्या है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन सी राइट आंसर है, कुसैम्पल इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन दिया गया है अब हमारा। क्वेश्चन नाइनटीन में क्या है? सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? क्वेश्चन नाइनटीन में पूछा है सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो बताइए कौन सी प्रणाली, जो सौर प्रणाली है उसकी खोज पूछा गया है। तो सौर जो प्रणाली है उसकी खोज किसने की थी? कौन सी प्रणाली की खोज पूछी गई है? सौर प्रणाली की खोज पूछी गई है। क्वेश्चन नाइनटीन में पूछा गया है सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो जो सौर प्रणाली है उसकी जो खोज थी वो किसके द्वारा की गई थी या फिर किसने सौर प्रणाली की खोज की है, आपने बताना है। चार ऑप्शन आपको मिले हैं। चलिए एक एक करके क्या ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है हमारा option A Galileo, option B J L Baird, option C Copernicus, Copernicus, option D Kepler. Option D क्या है हमारा? केपलर। ऑप्शन डी है हमारा केपलर। क्वेश्चन नाइनटीन का ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है कोपरनिकस, इसका राइट आंसर होगा। तो जो सौर प्रणाली की जो खोज है वो किसने की है? कोपरनिकस ने की है। तो कोपरनिकस ने सौर प्रणाली की खोज की है। सौर प्रणाली की जो खोज है, खोज है वो किसने की थी? कोपरनिकस ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। ये क्वेश्चन भी, क्वेश्चन नाइनटीन जो है आपका बच्चों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नाइनटीन भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सौर प्रणाली की जो, जो खोज थी वो किसने की थी? तो सौर प्रणाली की खोज करने वाले कोपरनिकस थे। कौन थे? कोपरनिकस। तो कोपरनिकस ने सौर प्रणाली की खोज की थी। आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी दिया गया अब हमारा, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? तो बताइए, जो सूर्य है उसके जो चारों ओर, सूर्य के चारों ओर जो घूमने वाले खगोलीय पिंड है वे क्या कहलाते हैं?
क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है सूर्य के चारों ओर जो खगोलीय पिंड घूमते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो बताइए खगोलीय पिंड को क्या कहते हैं जो किसके चारों ओर घूमते हैं? जो सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। सूर्य के चारों ओर घूमने वाले जो खगोलीय पिंड है उन्हें कहते क्या है? ऑप्शन ए ग्रह, ऑप्शन बी उपग्रह, ऑप्शन सी क्षुद्र ग्रह, ऑप्शन डी पुच्छल तारा। ऑप्शन डी क्या है हमारा? पुच्छल तारा। तो कौन से जो वे खगोलीय पिंड है जो किसके चक्कर लगाते हैं? सूर्य के चारों ओर घूमते हैं, सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। तो क्वेश्चन ट्वेंटी का ऑप्शन ए ग्रह, उन्हें क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। तो उन खगोलीय पिंड को क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। तो क्वेश्चन ट्वेंटी का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन ए क्या है? राइट आंसर है। तो उन्हें क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। जो किसके चारों ओर घूमते हैं? जो खगोलीय पिंड है वे सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। जो खगोलीय पिंड है उनको ग्रह कहा जाता है या ग्रह कहलाते हैं। तो क्वेश्चन ट्वेंटी का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अब हमारा? Question number twenty one, question number है अब हमारा ट्वेंटी वन। क्वेश्चन ट्वेंटी वन में पूछा गया किसी ग्रह के, किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं? किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं? कोई ग्रह है, किसी, कोई किसी ग्रह के, किसी कोई भी ग्रह है तो उसके जो चारों ओर, जो चारों ओर परिक्रमा करता है, जो ग्रह के चारों ओर क्या करता है? परिक्रमा करने वाले जो छोटे छोटे क्या होते हैं? जो छोटे आकाशीय पिंड है उन्हें क्या कहते हैं? खगोलीय पिंड को क्या ग्रह कहते हैं। तो जो छोटे आकाशीय पिंड है जो किसी भी ग्रह के क्या चारों ओर घूमते हैं, चारों ओर चक्कर लगाते हैं, परिक्रमा करते हैं, किसी ग्रह के, किसी ग्रह के चारों ओर घूमकर क्या करते हैं? परिक्रमा करते हैं। तो उन जो छोटे छोटे आकाशीय पिंड है, जो करने वाले जो छोटे छोटे आकाशीय पिंड है उन्हें पूछा गया है। तो जो आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं? आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं आकाशीय पिंड को? ऑप्शन ए ग्रह, ऑप्शन बी उपग्रह, ऑप्शन सी क्षुद्र ग्रह, ऑप्शन डी सौर तारा। तो जो जो छोटे छोटे जो छोटे छोटे आकाशीय पिंड होते हैं उन्हें क्या कहेंगे? उपग्रह कहते हैं, उपग्रह। तो क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन, ट्वेंटी वन का ऑप्शन भी क्या है हमारा राइट आंसर है। जो खगोलीय पिंड, जो खगोलीय पिंड होते हैं जो सूर्य के, जो किसके? सूर्य के, सूर्य के क्या? सूर्य के चारों ओर चक्कर, सूर्य की चारों ओर घूमते हैं, सूर्य के चारों ओर चलो बस अब मैं बोलूँ बोलूँगी, लिख नहीं रही। वो देखिए क्वेश्चन था भाई, हमने कौन सा क्वेश्चन किया, क्वेश्चन ट्वेंटी जो हमने अभी क्वेश्चन किया था उसमें था जो सूर्य के, किसके, जो सूर्य के चारों ओर घूमने वाले जो खगोलीय पिंड थे, कौन से पिंड, खगोलीय पिंड, तो उन्हें क्या कहते हैं, वे कहलाते हैं ग्रह। और जो किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले जो छोटे आकाशीय पिंड होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उपग्रह कहते हैं। तो छोटे आकाशीय पिंड को क्या कहेंगे, उपग्रह कहते हैं। तो क्वेश्चन ट्वेंटी और ट्वेंटी वन दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो दोनों का कॉन्सेप्ट आप समझिए। चलिए क्वेश्चन ट्वेंटी वन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, उपग्रह कहते हैं उन्हें। जो छोटे छोटे आकाशीय पिंड होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उपग्रह कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number twenty two. Question number twenty two है अब हमारा, ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? क्वेश्चन ट्वेंटी टू में पूछा गया है ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? तो यह क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में पूछा गया है ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? तो जो ग्रहों की जो गति है उसका जो नियम है वो किसने प्रतिपादित किया था? तो बताइए ग्रहों की नीति का जो नियम है वो किसने प्रतिपादित किया? चलिए ऑप्शन देखते हैं। Option A Newton, option B Kepler, option C Copernicus, option D Galileo. Option D क्या है हमारा, गैलीलियो। तो जो ग्रहों की नीति का जो नियम है वो किसने प्रतिपादित किया है? तो किसने प्रतिपादित किया है? क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन बी केपलर ने प्रतिपादित किया है। किसने प्रतिपादित किया है? केपलर। इसका राइट आंसर है क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन बी केपलर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा question number twenty three. Question twenty three, तो ये क्या है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और डेली के लिए भी आपका। तो ये क्या है क्वेश्चन क्या, ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैठता है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में क्या दिया गया है, क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में दिया गया है सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? तो बताइए जो सौर मंडल है उसमें कुल कितने ग्रह होते हैं? क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में पूछा गया है सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी नौ, ऑप्शन सी दस, ऑप्शन डी ग्यारह। तो सौरमंडल में जो ग्रह होते हैं, सौरमंडल में टोटल कितने ग्रह होते हैं? टोटल कितने ग्रह होते हैं? तो जो सौरमंडल है उसमें कितने ग्रह होते हैं? तो क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन बी नौ। कितने ग्रह होते हैं सौरमंडल में? नौ ग्रह होते हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four. Question twenty four, question twenty four में क्या दिया गया है? सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा क्रम सही है? सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा क्रम सही है? तो क्या आपको क्रम देखना है कि कौन सा क्रम सही है। जो सूर्य है, सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार, तो सूर्य के नज़दीक कौन सा है, दूर कौन सा, कौन सा पहले, मतलब इस तरह आपको अरेंज करना है। दूर फिर उसके पास, फिर पास, फिर पास, इस तरह आपको क्या करना है, अरेंज करना है। तो बढ़ती, तो सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार, तो सूर्य से क्या, जो बढ़ती दूरी के अनुसार क्या करना है आपको, क्रम जो है उसका लगाना है, कौन सा क्रम आपका सही है। चलिए एक एक करके ऑप्शन देखते हैं। Question number twenty four, question number twenty four है ऑप्शन ए बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, ऑप्शन बी बुध पृथ्वी मंगल शुक्र, ऑप्शन सी बुध मंगल पृथ्वी शुक्र, ऑप्शन डी बुध मंगल शुक्र पृथ्वी। तो कौन सा क्रम इसका सही है? Question twenty five, question number twenty four का कौन सा क्रम इसका सही होगा जो सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम है? किसका? ग्रहों का जो क्रम है वो कौन सा सही है, किससे? जो सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार पूछा गया है। Question number twenty four, question number क्या है हमारा? ट्वेंटी फोर है। तो सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का जो कौन सा क्रम है जो वो सही है, तो कौन सा क्रम सही है इसमें? ऑप्शन क्वेश्चन ट्वेंटी फोर का ऑप्शन ए बुध शुक्र पृथ्वी मंगल। तो ये क्रम कौन सा, ये क्रम जो है सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार है। तो ये क्या है हमारा रा, राइट आंसर है। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर का ऑप्शन ए राइट आंसर है, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल। ये सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार जो क्रम है वही क्रम ये है। तो इसका जो क्रम है वो क्या है, सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार बुध शुक्र पृथ्वी मंगल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव।
क्वेश्चन 25, क्वेश्चन 25 में पूछा है पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा क्रम सही है। क्वेश्चन क्या आपका इंपॉर्टेंट है, सूर्य वाला भी और पृथ्वी वाला भी, दोनों के दोनों आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम और पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम, दोनों के दोनों क्वेश्चन क्या आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब पृथ्वी से क्वेश्चन देखते हैं 25, पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा क्रम सही है। तो कौन सा क्रम है जो पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार सही है। चलिए एक एक करके ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है मंगल शुक्र बुध बृहस्पति, ऑप्शन बी शुक्र मंगल बुध बृहस्पति, ऑप्शन सी शुक्र बुध मंगल बृहस्पति, ऑप्शन डी मंगल शुक्र बृहस्पति बुध। तो कौन सा क्रम इसमें से सही है जो पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार है? जो पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार जो क्रम है जो वो सही है। तो पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार और ग्रह का हमें क्या क्रम देखना था, क्रम कौन सा इसमें से सही है। तो ऑप्शन ए है। अब हमारा ऑप्शन ए देख ले एक एक करके, क्या हमने ऑप्शन देखे। तो क्वेश्चन 25 का ऑप्शन बी, ऑप्शन बी शुक्र मंगल बुध बृहस्पति क्या इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन 25 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। शुक्र मंगल बुध बृहस्पति क्या इसका राइट आंसर है। शुक्र मंगल बुध बृहस्पति इसका राइट आंसर है। जो बढ़ती दूरी के अनुसार, किससे, जो पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम है, ग्रहों का क्रम है। आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पृथ्वी से जो बढ़ती दूरी के अनुसार जो ग्रह का क्रम है वो कौन सा है? शुक्र मंगल बुध बृहस्पति। तो क्वेश्चन 25 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर कौन सा है अब हमारा 26 क्वेश्चन है। क्वेश्चन 26 में पूछा गया है आकार के अनुसार सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम है। देखो ये क्वेश्चन भी आपका इम्पोर्टेंट है। आकार के अनुसार सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम है। क्वेश्चन आपके सभी इम्पोर्टेंट है, तो अपना जो क्लासेस है ये आप अच्छे से करते रहिए। एक एक क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन 26 आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट आप इसे टिक कर सकते हैं। क्वेश्चन 26 में क्या पूछा गया है? आकार के अनुसार, किसके अनुसार? जो आकार है आकार के अनुसार पूछा गया है।
तो सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम है। किसके ग्रह का, ग्रहों का जो सौरमंडल है, सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम पूछा गया है उसके आकार के अनुसार। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन ए क्या है हमारा, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध एवं बुध। ऑप्शन बी बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, शुक्र, बुध एवं मंगल। ऑप्शन सी बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, बुध, मंगल एवं शुक्र। ऑप्शन डी बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, शुक्र, पृथ्वी, मंगल एवं बुध। तो जो क्वेश्चन था हमारा twenty six, question number twenty six, इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन ए क्या है हमारा राइट आंसर है। तो आकार के अनुसार जो सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम है वो क्या है, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन ए क्या है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, question number twenty seven. Question number twenty seven है। अब हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सौरमंडल का भाग नहीं है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, भाग नहीं है। तो पहले आपको क्वेश्चन पे क्या ध्यान देना है, भाग है या भाग नहीं है। तो पहले आपको क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है, पहले आपने क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना आना चाहिए। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सौर मंडल का भाग नहीं है। तो कौन, इसमें चार ऑप्शन आपको दिया गया, इनमें से जो सौर मंडल का भाग नहीं है, तीन इसमें भाग हो गए सौरमंडल के, और जो चौथा ऑप्शन होगा वो भाग नहीं है। तो वही क्या होगा हमारा राइट आंसर होगा। तो इसमें भाग नहीं है पूछा गया है। क्वेश्चन क्या है हमारा, भाग नहीं है, तो हमें भाग जो नहीं है वो बताना है। चलिए ऑप्शन ए क्या है हमारा, ऑप्शन ए है क्षुद्र ग्रह, ऑप्शन बी धूमकेतु, ऑप्शन सी ग्रह, ऑप्शन डी निहारिका। ऑप्शन डी क्या है हमारा, निहारिका। तो बताइए जो सौरमंडल का भाग है और भाग नहीं है, तो बताइए कौन से इसमें भाग है और कौन सा नहीं है। तो जो आसान क्या है हमारा, जो भाग नहीं है उसे चुनना। चलिए क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का, क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी निहारिका। निहारिका, निहारिका क्या है, सौरमंडल का भाग नहीं है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन डी क्या है हमारा राइट आंसर है, जो कि निहारिका है वो सौरमंडल का भाग नहीं है। और जो बाकी के तीन है, बाकी के तीन में कौन कौन सा, क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु और ग्रह, तीनों तीनों के तीनों क्या है, ये तीनों के तीनों सौरमंडल का भाग है। किसका भाग है, सौरमंडल का भाग है, सौरमंडल का भाग है। तो तीनों क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु और ग्रह तीनों के तीनों किसके भाग होते हैं? सौरमंडल के भाग होते हैं। और जो चौथा बच्चा हमारा निहारिका, ये सौरमंडल का भाग नहीं होता। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन डी क्या है हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? Question number twenty eight. Question क्या है हमारा? ट्वेंटी एट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी एट में पूछा गया है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते ग्रह का वेग। क्वेश्चन ट्वेंटी एट में पूछा गया सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते ग्रह का वेग पूछा गया है। क्या पूछा गया? वेग पूछा गया है। जो सूर्य के चारों ओर क्या लगाते हैं? चक्कर लगाते हैं जो ग्रह, उनका वेग। तो बताइए सूर्य के चक्कर लगाते समय, लगाते हुए चारों ओर जब चक्कर लगाते हैं ग्रह, उनका वेग क्या है? ऑप्शन ए नियत रहता है, ऑप्शन बी अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है, ऑप्शन सी अधिकतम होता है जब सूर्य से दूर होता है, ऑप्शन डी कुछ नहीं कहा जा सकता, कुछ नहीं कहा जाता। तो सूर्य के चारों ओर लगाते समय चक्कर लगाते ग्रह का वेग कैसा रहता है? जो ग्रह का वेग होता है वो कैसा होता है? तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते ग्रह का जो वेग होगा वो कैसा होगा? जो ग्रह का वेग है वो अधिकतम होता है, वो अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है। क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, अधिकतम होता है। तो वेग क्या है? ग्रह का जो वेग होता है वो अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन बी, क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते ग्रह का जो वेग होता है वो अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty nine. Question question number twenty nine है। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में पूछा है अंतरिक्ष में, क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में क्या पूछा गया? अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल है? किसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन क्या है आपका? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में पूछा गया अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल है? तो बताइए जो अंतरिक्ष है उसमें कुल कितने तारामंडल अवेलेबल है, उपस्थित है, कितने तारामंडल है? किसमें? जो अंतरिक्ष है, स्पेस है, किसमें? स्पेस में पूछा गया है। तो स्पेस में, स्पेस में कितने तारामंडल है? स्पेस में कितने तारामंडल है? क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, तो स्पेस में पूछा गया है, स्पेस में कितने तारामंडल है?
स्पेस में टोटल जो तारामंडल है वो कितने हैं? तो अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल है? ऑप्शन ए एटी सेवन सतासी, ऑप्शन बी अठासी, ऑप्शन सी नवासी, ऑप्शन डी नब्बे। तो बताइए कितने तारामंडल अंतरिक्ष में होते हैं? अंतरिक्ष में तारामंडल पूछा गया है, तो अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल होते हैं? तो क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी नवासी। कितने तारामंडल है स्पेस में? स्पेस में जो तारामंडल है वो नवासी, एक कम नब्बे, तो नवासी तारामंडल होते हैं किसमें? अंतरिक्ष में। अंतरिक्ष में जो तारामंडल है वो कितने होते हैं? नवासी तारामंडल मिलते हैं स्पेस में। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन क्या आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन बचता है हमारी आज की क्लास का, क्वेश्चन थर्टी। क्वेश्चन नंबर थर्टी है। क्वेश्चन थर्टी में पूछा गया है निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? क्वेश्चन थर्टी में क्या पूछा गया? निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? क्वेश्चन थर्टी, क्वेश्चन क्या है हमारा? थर्टी क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन थर्टी में पूछा है निक्स ओलंपिया, क्या जो निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत है वो किस ग्रह पर स्थित है? कौन सा पर्वत? जो निक्स ओलंपिया कोलंबस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन थर्टी क्या है? इंपॉर्टेंट है। तो कौन सा पर्वत पूछा गया है इसमें? पर्वत जो है वो निक्स ओलंपिया कोलंबस। पहले तो इसका नाम ही आप अच्छे से याद कर ले, क्योंकि नाम जो थोड़ा सा अटपटा है। नाम क्या है आपका? अटपटा नाम है निक्स ओलंपिया कोलंबस। कौन सा पर्वत है वो? निक्स ओलंपिया कोलंबस। तो ये पर्वत पूछा गया है कौन से ग्रह पर स्थित है, वो ग्रह आपसे पूछा गया है। तो कौन से ग्रह पर जो पर्वत है, कौन सा पर्वत? निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत स्थित है। तो चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए बुध, ऑप्शन बी शुक्र, ऑप्शन सी पृथ्वी, ऑप्शन डी मंगल। तो कौन से ग्रह पर निक्स ओलंपिया ओलंपिया कोलंबस जो पर्वत है वो स्थित है? तो वो ग्रह आपको बताना है। तो ग्रह कौन सा है? क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन डी, तो मंगल ग्रह पर। कौन से ग्रह पर? तो मंगल जो ग्रह है उस पर कौन सा पर्वत उपस्थित है? जो स्थित है निक्स ओलंपिया कोलंबस जो पर्वत है वो किस ग्रह पर स्थित होगा? तो मंगल ग्रह। क्वेश्चन थर्टी, ये क्वेश्चन आप रट लीजिए। क्वेश्चन थर्टी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मंगल ग्रह पर, मंगल ग्रह पर जो पर्वत स्थित है वो कौन सा पर्वत स्थित है? निक्स निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत स्थित है। तो क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन डी, क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन डी क्या है हमारा राइट आंसर है, मंगल ग्रह पर जो निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत स्थित है। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था आज की क्लास का, क्वेश्चन थर्टी, जो कि हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है।
चलिए, आपको क्लासेस कैसी लग रही है वीडियो में, वीडियो को लाइक, अगर आपको जो क्लासेस है वो कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और जो यूट्यूब चैनल है आपका parikshasahpathi, इसे भी सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.